गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मेरा नाम है वैभव और आज हम पढ़ेंगे समुच्चय सेट्स का भाग आठ। अभी तक हम सात भाग पढ़ चुके हैं, आज हम आठवें भाग पर दृष्टि डालेंगे और इसे अच्छे से समझेंगे, ठीक है? तो चलिए फिर देर किस बात की है, शुरू करते हैं। हम्म, तो आज हम पढ़ेंगे उदाहरण नंबर सात, उसके बाद हम उदाहरण नंबर आठ पर दृष्टि डालेंगे और इन्हें समझेंगे। और अंततः हम उप समुच्चय जिन्हें हम सबसेट्स के नाम से जानते हैं, इन पे चर्चा करेंगे। और ये आपकी पुस्तक में 1.6 पर दिए हैं तो इन्हें अवश्य वहाँ से पढ़ लीजिए, ठीक है? तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हम्म तो उदाहरण नंबर सात, समान समुच्चयों के युग्म छाटिए। यदि ऐसा कोई युग्म है और कारण भी बतलाइए, ठीक है? तो हमें अब ये देखना है कि ये जो समुच्चय है ए बी सी डी और ई इनमें से कौन से समुच्चय समान है है ना? और अगर समान है तो वह समान क्यों है? अगर समान नहीं है तो वह समान क्यों नहीं है? ठीक है? तो देखिए ए में हमें ए समुच्चय में हमें सीधा सीधा दिया हुआ है कि ये रोस्टर रूप में लिखा हुआ है और इसका अवयव सिर्फ़ एक है जो कि शून्य है, ठीक है? अब हम बी समुच्चय देखते हैं। तो बी समुच्चय में, है ना, यहाँ बताया गया कि सभी एक्स के लिए समुच्चय, जहाँ पर एक्स क्या है, पंद्रह से बड़ा है और पाँच से छोटा है, ठीक है? तो इन संख्याओं का समुच्चय है है ना, ये समुच्चय इन अवयवों का समुच्चय है, जहाँ पे अवयव क्या है, पंद्रह से बड़े हैं और पाँच से छोटे हैं। तो आप मुझे खुद बताइए, ऐसी कौन सी संख्या है जो कि पंद्रह से बड़ी है और पाँच से छोटी है है ना? ऐसी कोई संख्या नहीं, ऐसी कोई भी संख्या हो ही नहीं सकती जो कि पंद्रह से बड़ी है और पाँच से छोटी हो। इसलिए जो बी है, ये क्या है, एक रिक्त समुच्चय है जिसका, है ना, जिसकी जगह सिर्फ़ फाइव आएगा, है ना? या तो दो मझले कोष्टक और उनके बीच में हम जगह छोड़ दें या फिर फाइव लिख देंगे, क्योंकि ये क्या है, रिक्त समुच्चय है, क्योंकि ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो कि पंद्रह से बड़ी हो और पाँच से छोटी हो, ठीक है। अब हम सी समुच्चय देखते हैं। सी समुच्चय में सभी एक्स के लिए समुच्चय, जहाँ की एक्स क्या है, है ना, ये समीकरण का हल है। समीकरण क्या है, एक्स माइनस पांच इक्वल्स टू जीरो। तो यहाँ से एक्स का मान क्या आएगा, पाँच आएगा, ठीक है। तो ए समुच्चय में, है ना, ए समुच्चय में सिर्फ़ एक ही अवयव है जो कि शून्य है। बी क्या है, रिक्त समुच्चय है जिसे हम फाइव से निरूपित करते हैं। जो सी है, सी में भी एक ही अवयव है जो कि पाँच है, ठीक है। तो सी में पाँच है, ठीक है। अब हम देखते हैं डी समुच्चय। डी समुच्चय है सभी एक्स के लिए समुच्चय, जहाँ पे एक्स क्या है, एक्स इस समीकरण के द्वारा पता चलेगा। समीकरण है x square equals to twenty five, ठीक है। X square equals to twenty five, तो एक्स का मान क्या होगा, हम दोनों तरफ़ वर्गमूल करेंगे, है ना। तो एक्स का मान क्या आएगा, प्लस माइनस पांच, है ना, प्लस पांच और माइनस पांच, ठीक है।
तो ए में ए में जो समुच्चय है, उसमें एक ही अवयव है शून्य, बी है फाइव, है ना, क्योंकि ये रिक्त समुच्चय है। सी में एक्स का मान पाँच है, ठीक है, और डी में एक्स का मान प्लस पाँच और माइनस पाँच है, इसलिए डी समुच्चय में दो अवयव है, प्लस पाँच और माइनस पाँच, ठीक है। ऐसे जो ई समुच्चय है, ई समुच्चय में वह सभी एक्स के लिए समुच्चय, जहाँ की एक्स क्या है, इस समीकरण का एक धन पूर्णांक मूल है, क्या है, धनात्मक, है ना, ये याद रखना, धन पूर्णांक मतलब धनात्मक पूर्णांक मतलब पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। इसका मूल देखा जाए तो इस समीकरण का जब हम हल करेंगे क्या आएगा, x square minus two x minus fifty, ठीक है। तो हम इसे हल करेंगे तो आएगा x square minus five x plus three x, है ना, x square minus five x plus three x minus fifteen, है ना। तो यहाँ पर हम हमारा उत्तर आएगा x माइनस फाइव और x plus three equals to zero. तो x का मान होगा पांच, है ना, और x का मान माइनस तीन होगा। माइनस तीन जो कि एक धनात्मक पूर्णांक नहीं है, वह एक पूर्णांक है लेकिन धनात्मक नहीं है, है ना। माइनस थ्री है मतलब ऋणात्मक तीन, है ना, जो कि है ना अवश्य पॉजिटिव या फिर धनात्मक नहीं है। तो माइनस तीन एक्स का जो मूल है, है ना, एक्स का जो मान है वह इस समुच्चय का भाग नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर एक्स क्या है, है ना, ये समुच्चय उन अवयव अवयवों का, है ना, ये समुच्चय में वह अवयव है जो कि एक धनात्मक पूर्णांक है और इस समीकरण के मूल है, ठीक है। तो माइनस तीन क्या है, धनात्मक नहीं है, इसलिए हम उसे इस समुच्चय का भाग नहीं मानेंगे, ठीक है। हम्म, तो x का मान क्या हुआ, प्लस पांच, ठीक है। तो e क्या है, e है, e के समुच्चय में सिर्फ एक अवयव है जो कि है प्लस पांच, ठीक है। चलो तो हम अब इसका हल देखते हैं, ठीक है। हम्म। यहाँ पर देखो पहला वाला समुच्चय है, है ना, जो कि ए है, ए समुच्चय में, है ना, ए समुच्चय में शून्य है, ठीक है। अगर हम बी समुच्चय देखें तो बी समुच्चय फाइव है, इस समुच्चय में शून्य नहीं है, है ना। और अगर हम सी समुच्चय देखें तो सी समुच्चय में भी पांच अवयव है, शून्य नहीं, और डी में भी प्लस पांच है और माइनस पांच है, शून्य नहीं है, और ई में भी सिर्फ प्लस पांच है। तो अगर हम देखें तो ए समुच्चय, है ना, किसी भी समुच्चय के समान नहीं, ठीक है। तो ए समुच्चय के अंदर जीरो है, है ना, जीरो ए के अंदर है, और जीरो समुच्चय बी सी डी और ई में से किसी में भी नहीं है। अतः A is not equal to B, A is not equal to C, A is not equal to D और E A is not equal to E। अर्थात जो ए है, ए और बी समान नहीं है, ऐसे ए और सी भी समान नहीं है, और ए और डी भी समान नहीं है, और ए और ई भी समान नहीं है, ठीक है। क्योंकि ए में जीरो है और जीरो बी सी डी और ई इन किसी इन समुच्चय में से और किसी समुच्चय में, है ना, जीरो जो है वह ए समुच्चय में है, सिर्फ और सिर्फ ए समुच्चय में भी है, में ही है, वह बी सी डी और ई में से किसी में भी नहीं है, ठीक है। इसलिए ए बी सी डी है ना? ए ना बी के समान है, ना सी के समान है, ना डी के समान है, ना ही ई के समान है। क्योंकि अब हम देखो ए समुच्चय देखा, अब बी में क्या आ रहा है? बी क्या है? एक रिक्त समुच्चय है है ना? अर्थात वह बी क्या है? फाइव के बराबर है, किंतु और कोई समुच्चय रिक्त नहीं है ना? अभी हमने देखा था बी के अलावा और कोई भी समुच्चय रिक्त नहीं है, सभी में कुछ ना कुछ अवयव है, ठीक है? तो बी समुच्चय रिक्त नहीं है, अर्थात बी ना सी के बराबर है, ना डी के बराबर है, ना ई के बराबर है। और हमने देखा था कि बी ए के बराबर भी, मतलब ए के समान भी नहीं है है ना? बी ना ए के समान है, ना सी के, ना डी के, ना ई के, क्योंकि बी क्या है? एक रिक्त समुच्चय है और कोई भी समुच्चय बी के अतिरिक्त रिक्त नहीं है ना? एम्प्टी सेट नहीं है, ठीक है? तो B C B B C के समान भी नहीं है, डी के समान भी नहीं है और ई समुच्चय के भी समान नहीं है, ठीक है? अब हम देखते हैं कि जो सी समुच्चय है है ना, ये हमने सी समुच्चय देखा था जिसमें हमने ये समीकरण हल किया था जहां पे x का मान पांच आया था। तो सी समुच्चय में एक अवयव है जो कि पांच है, है ना। और अगर हम ई समुच्चय को देखें, ठीक है, ई समुच्चय देखें तो हमें इस समीकरण का जो x का मान आना था, है ना, उसका समुच्चय जो कि क्या धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, है ना। X के यहाँ दो मान आए थे, प्लस पांच और माइनस तीन। माइनस तीन जो कि एक धनात्मक पूर्णांक नहीं है, इसलिए हम उसे इस समुच्चय का भाग नहीं मान सकते, इसलिए सिर्फ प्लस पांच को ही, मतलब पांच को ही समुच्चय का भाग मानेंगे, ठीक है। तो सी समुच्चय में एक अवयव है जो कि पांच है और ई समुच्चय में भी एक अवयव है जो कि पांच है, अर्थात सी और ई क्या है, आपस में समान है। तो सी और ई समान समुच्चय है, ठीक है। सी में देखिए, सी में अगर रोस्टर रूप में देखें तो सिर्फ पांच आएगा, परंतु माइनस पांच है ना, अगर हम डी में देखें तो सी में पांच है, अगर डी में देखें तो प्लस पांच भी है और माइनस पांच भी है, है ना। हमें प्लस पांच चाहिए लेकिन यहाँ पर माइनस पांच भी है। अगर एक्स यहाँ पे डी में माइनस पांच भी है, अर्थात सी और डी में जो अवयव है वह समान नहीं, अर्थात C is not equals to D, मतलब सी और डी समान नहीं, ठीक है। लेकिन जो ई है, है ना, जो ई है उसमें सिर्फ एक ही अवयव है जो कि पांच है, अर्थात सी और ई क्या है, आपस में समान है, है ना। और डी में क्या था, माइनस पांच और पांच, है ना। डी को अगर हम रोस्टर रूप में देखेंगे तो मझले कोष्टक के अंदर दो अवयव आएंगे, माइनस पांच और पांच, है ना, जो कि अल्प विराम से पृथक किए गए, माइनस पांच और पांच। और ई में क्या है, सिर्फ एक ही पांच है, मतलब डी और ई भी आपस में समान नहीं, ठीक है। इस प्रकार हमें क्या पता चला, ए जो है वह किसी के समान नहीं है, ए ना बी के समान है, ना सी के समान है, ना डी के समान है, ना ही ई के समान है। और बी भी क्योंकि वह रिक्त है, वह भी और किसी समुच्चय के समान नहीं है, है ना, ना ए के, ना सी के, ना डी के, ना ही ई के, है ना। सी समुच्चय और ई समुच्चय आपस में समान है, और डी समुच्चय और ई समुच्चय आपस में समान नहीं। तो इन सारे युग्मों में सिर्फ़ सी और ई दो ऐसे समुच्चय हैं जो कि आपस में समान है, बाकी कोई भी समुच्चय आपस में समान नहीं है। ठीक है? इसमें कोई दिक्कत नहीं ना? इस प्रकार समुन समान समुच्चयों का युग्म केवल सी तथा ई है। ठीक है? चलो। उदाहरण नंबर आठ। निम्नलिखित समुच्चय युग्मों में से कौन से समान है? अपने उत्तर का, है ना? अपने उत्तर का औचित्य बताइए। ठीक है? हमें देखना है कि इन युग्मों युग्मों में से कौन से समान है। पहला एक्स शब्द अलॉय के अक्षरों का समुच्चय तथा बी शब्द लॉयल के अक्षरों का समुच्चय, है ना? एक्स क्या है? ये जो शब्द है अलॉय, इसके अक्षरों का समुच्चय। अगर हम देखें तो हम समुच्चय समुच्चय के अंदर जब हम रोस्टर रूप में लिखते हैं तो किसी भी अक्षर को दो बार नहीं लिखते, सिर्फ़ एक ही बार लिखते हैं, ठीक है? तो एक्स शब्द का जो समुच्चय होगा वह क्या होगा? ए एल ओ और वाई है ना? ये एल जो दो बार है वह नहीं आएगा, ठीक है? तो क्या आएगा? ए एल ओ और वाई और अगर हम बी शब्द के समुच्चय को देखें तो यहाँ भी जो एल है वह दो बार दिया हुआ है, तो इस समुच्चय में रोस्टर रूप में क्या आएगा? एल ओ वाई और ए, ठीक है? यहाँ पर भी ए एल ओ वाई है, मतलब ए भी है, एल भी है, ओ है और वाई है, है ना? और यहाँ पे भी ए भी है, एल भी है, ओ है और वाई है, तो ये क्या है? आपस में समान हुए, ठीक है? यहाँ हमें ये अच्छे से समझ इसलिए नहीं आ रहा था क्योंकि यहाँ पे इनने दो बार एल और यहाँ पे भी इनने दो बार एल क्या किया और इन्हें, है ना, क्या किया, अलग अलग क्रम में लगा दी, इसलिए हमें लग रहा था। अगर देखा जाए तो यहाँ पे तो एल भी बराबर है जो ए एक्स में है और बी में है, ठीक है? तो एक्स समुच्चय और बी समुच्चय क्या है? आपस में समान है, ठीक है? अभी हम इससे भी हल देखेंगे। दूसरा, ए क्या है? ए समुच्चय है सभी, है ना, सभी एन के लिए समुच्चय, जहां पे एन क्या है? इंटीजर है, मतलब पूर्णांक है, ठीक है? और n square less than equals to four है, मतलब अगर हम वर्गमूल करेंगे और इसे हल करेंगे तो x का मान आएगा, है ना, मतलब n क्या होगा, n का मान आएगा n माइनस दो से बड़ा है, है ना, n माइनस देखो n क्या होगा, माइनस दो से चार के बीच में होगा और माइनस सॉरी माइनस दो और प्लस दो के बीच में होगा, जहां पे माइनस दो और दो भी इसके भाग होंगे, ठीक है? तो इस समुच्चय में क्या आएगा, माइनस दो, एक, शून्य, एक और दो, ठीक है? हम इसका हल करेंगे, n square less than equals to four, तो हमारा उत्तर आएगा माइनस दो से, एन क्या है, माइनस दो से लेके दो तक, है ना, और इसमें माइनस दो और दो भी आते हैं, ठीक है? तो ये समुच्चय होगा माइनस दो, एक, शून्य, एक और दो। और अगर हम बी समुच्चय को देखें तो बी समुच्चय क्या कहता है, सभी एक्स के लिए समुच्चय, जहां पे एक्स क्या है, एक रियल नंबर है, है ना।
क्या है? रियल नंबर है। और उसका क्या समीकरण है x square minus three x plus two equals to zero. हम इसका हल करेंगे तो उत्तर आएगा x square minus two x minus x plus two, है ना? हम x कॉमन लेंगे तो आएगा x minus two, minus one common लेंगे तो आएगा x माइनस टू, तो ये आएगा x माइनस टू गुणा x minus one equals to zero, तो x का मान आएगा दो और एक, है ना? देखो समीकरण है x square minus three x plus two, और इसका हम हल करेंगे तो क्या आएगा, x का मान दो आएगा और एक आएगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है। और ये क्या है, माइनस दो माइनस एक शून्य एक और दो, अगर हम इन्हें देखें तो यह आपस में समान नहीं है, तो ए और बी आपस में समान नहीं होंगे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। हम्म। यहाँ पे x क्या था, वास्तविक संख्या था, x का मान क्या है, एक आया और दो आया, तो b समुच्चय में एक और दो ये दो अवयव है, और ये समुच्चय में माइनस दो माइनस एक शून्य एक और दो, तो ये आपस में क्या है, समान नहीं है, ठीक है। यहाँ से हम हल देखते हैं। हम्म, हल x में क्या है, x समुच्चय में a l l o और y, और b समुच्चय में भी है l o y a और l, है ना। सिर्फ यहाँ पे क्रम अलग अलग है, लेकिन इन दोनों समुच्चयों में जो अक्षर हैं, जो अवयव हैं, वह क्या है, समान है। अतः x और b समान समुच्चय है, क्योंकि किसी समुच्चय के अवयवों की पुनरावृत्ति से समुच्चय बदलता नहीं है, ठीक है। अतः x equals to A L O Y equals to B, मतलब x क्या है, A L O Y के समान है, जो कि b के समान भी है, अर्थात x और b आपस में समान समुच्चय है। दूसरा A समुच्चय क्या हुआ, है ना, इसका जब हमने हल किया तो A समुच्चय क्या आया था, माइनस दो माइनस एक शून्य एक और दो। ऐसे ही बी समुच्चय क्या है, बी समुच्चय में क्या आया था, एक और दो, ठीक है। तो बी समुच्चय में है एक और दो, और ए समुच्चय में माइनस दो माइनस एक शून्य एक और दो, जो कि आपस में समान नहीं है, क्योंकि यहाँ पे काफी अवयव है ए में जो कि बी में नहीं है। जैसे कि शून्य है, है ना, वह ए समुच्चय में है लेकिन बी समुच्चय में नहीं, इसलिए ए और बी क्या है, समान नहीं, ठीक है। चलो उपसमुच्चय सबसेट्स, है ना, ये आपकी पुस्तक में 1.6 पर दिया हुआ है। नीचे दिए समुच्चयों पर विचार कीजिए। X इक्वल्स टू आपके विद्यालय के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय। X क्या है, आपके विद्यालय के सभी, है ना, X क्या है, आपके विद्यालय के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय, ठीक है। तो अगर मान लीजिए ये क्या है, ये आपके आपका विद्यालय है, मतलब ये है हमारा x समुच्चय, है ना, और इसके अंदर जितने भी विद्यार्थी हैं, है ना, इनका समुच्चय है हमारा x, ठीक है। और y क्या है, आपकी कक्षा के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय, है ना। X है विद्यालय के सभी विद्यार्थियों का समुच्चय, और y क्या है, विद्यालय की, है ना, जो आपकी कक्षा है उसके सभी विद्यार्थियों का समुच्चय, ठीक है। तो ये अगर पूरा विद्यालय है और ये आपकी क्लास है, है ना, है ना, ये अगर पूरा विद्यालय है और ये आपकी कक्षा है, ठीक है, तो ये हो गया एक्स समुच्चय और ये हो गया वाई समुच्चय। हम देखते हैं कि वाई का प्रत्येक अवयव एक्स का भी एक अवयव है, है ना, जो वाई का प्रत्येक अवयव है वह एक्स का भी एक अवयव है, लेकिन जो एक्स का प्रत्येक अवयव है, जैसे ये देखो, है ना, ये जो बिंदु है ये मान ले रहे हैं कि ये क्या है, एक्स, एक्स के अवयव है ना, तो एक्स के प्रत्येक अवयव जो है वह वाई के अवयव नहीं है, है ना, इसलिए हम कहते हैं कि वाई क्या है, एक्स का एक उपसमुच्चय है, ठीक है, वाई क्या है, एक्स का एक उपसमुच्चय है। प्रतीकों में, है ना, एक्स और ये प्रतीक है उपसमुच्चय का वाई द्वारा प्रकट करते हैं, है ना। प्रतीक ये जो है वह क्या बताता है कि एक उपसमुच्चय है, ठीक है, क्या है, एक उपसमुच्चय है अथवा अंतर्वृष्ट है के लिए क्या प्रयोग होता है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। चलो परिभाषा नंबर चार, यदि उपसमुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी का भी एक अवयव है तो ए बी का उपसमुच्चय कहलाता है, है ना। ये हमने बोला कि यदि समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव है ना, जो समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव है वह बी सम, बी समुच्चय का भी एक अवयव है, तो ए क्या होगा, बी का एक उपसमुच्चय कहलाएगा। दूसरे शब्दों में ए है ना, ये उप समुच्चय का प्रतीक है। यदि है ना ए क्या है, बी का उपसमुच्चय है। यदि जब कभी ए जो है, है ना, ये जो स्मॉल ए है, मान लीजिए एक अवयव है जो कि है ना, मान लीजिए ए जो है वह ए का अवयव है, जो स्मॉल ए है वह ए का अवयव है, तो यदि जो स्मॉल ए है वह बी का भी अवयव है, बहुधा प्रतीक हम इससे है ना, देखो अगर ये स्मॉल ए है जो कि ए का अवयव है, है ना, तो और जो स्मॉल ए है वह बी का भी अवयव है, तो ए जो होगा वह क्या होगा, बी का उपसमुच्चय होगा, है ना। इस, इसका इस अर्थ क्या है, तात्पर्य है होता है, इसका प्रयोग सुविधाजनक होता है। इस प्रतीक का प्रयोग करके हम उपसमुच्चय की परिभाषा इस प्रकार लिख सकते हैं, ठीक है, कि ए जो है वह बी का उपसमुच्चय कहलाता है। यदि जो स्मॉल ए है, मान लीजिए कोई अवयव है, वह ए का अवयव है, है ना, और तात्पर्य है कि वह ए, वह बी का भी अवयव है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत, तो ये हो गया हमारा उपसमुच्चय, ठीक है। बाकी अगले, आज हमने क्या पढ़ा, आज हमने उदाहरण नंबर सात, आठ और उपसमुच्चय जिसे हम सबसेट्स के नाम से जानते हैं उसमें चर्चा की, ठीक है। बाकी अगले भाग में हम जो परिभाषा नंबर चार है जिसे हमने थोड़ा सा पढ़ा था, इसे हम और अच्छे से अगले भाग में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले भाग में। धन्यवाद, थैंक यू.